नमस्कार दोस्तों, आप सबों का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं बिहार ओपन बोर्ड का जो सर्टिफिकेट है वो इंडियन ARMY, NAVY और जो डिफेंस लाइन के जितने भी दोस्तों जॉब है, वैकेंसीज वगैरह है, क्या हम बिहार ओपन बोर्ड से पास करने के बाद वो सारी चीज़ें भर सकते हैं। डिफेंस लाइन के जितने भी फॉर्म है, जैसे कि दोस्तों क्या है इंडियन ARMY, NAVY, ठीक है दोस्तों, उसके बाद AIRFORCE, पुलिस में जितना भी दोस्तों पुलिस वाली जो नौकरी है, बहुत सारे बच्चों का ये रहता है कंफ्यूजन कि इंडियन ARMY में जा सकते हैं, सेना में, सेना भर्ती में जा सकते हैं, बिहार ओपन बोर्ड का सर्टिफिकेट वैलिड है कि नहीं है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को सारी चीज़ें की जानकारी दूंगा। चलिए दोस्तों वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बनिए बने रहिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, बिहार ओपन बोर्ड का जो सर्टिफिकेट का वैल्यू है वो इंडियन ARMY में है। आप जो है बिहार ओपन बोर्ड से पास करके बिहार ओपन बोर्ड का जो सर्टिफिकेट का यूज़ आप इंडियन ARMY में किसी भी जो डिफेंस लाइन की जो नौकरी है उस सारी चीज़ में आप जो है बिहार ओपन बोर्ड का सर्टिफिकेट का यूज़ कर सकते हैं। बिहार ओपन बोर्ड का सर्टिफिकेट है हर चीज़ में, इंडियन ARMY कोई भी पुलिस में आप जाना चाहते हैं तो इसका सर्टिफिकेट आप यूज़ कर सकते हैं, आपको कहीं भी कोई समस्या नहीं आने वाली है। इस सर्टिफिकेट की वैल्यू के बारे में मैं बता दूं दोस्तों, इस certificate Bihar open board BBOSE का जो सर्टिफिकेट है, टेंथ ट्वेल्थ का जो सर्टिफिकेट का वैल्यू है वो इंडिया में दोस्तों जितने भी बोर्ड के सर्टिफिकेट के वैल्यू के बराबर है। ठीक है दोस्तों, कोई भी आप लोगों को कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। बिहार ओपन बोर्ड की जो सर्टिफिकेट की वैल्यू है वो अन्य अदर बोर्ड जैसे कि दोस्तों बिहार बी एस ई बी मतलब कि बिहार बोर्ड, उसके बाद C B S E central board, उसके बाद दोस्तों I C S E N O S board, जितने भी बोर्ड है दोस्तों ये इन बोर्ड के बराबर जो है बिहार ओपन बोर्ड का सर्टिफिकेट का वैल्यू होता है। ठीक है दोस्तों, तो आपको कहीं भी आप जाना चाहते हैं बिहार ओपन बोर्ड में अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं और इसके बाद आप लोग सोच रहे हैं कि हम इंडियन ARMY में जाना चाहते हैं या फिर डिफेंस लाइन में जाते हैं या जाना चाहते हैं, मतलब कि पुलिस की नौकरी में जाना चाहते हैं, AIRFORCE में जाना चाहते हैं, NAVY में जाना चाहते हैं, तो कि जितनी भी आप लोग कोई भी आप लोगों को कहीं भी समस्या नहीं हो सकता, आप किसी में भी आप फॉर्म भर सकते हैं बिहार ओपन बोर्ड का सर्टिफिकेट की मतलब सर्टिफिकेट को यूज़ करके। इसकी सर्टिफिकेट जो है हर तरह की जॉब में है, वैलिड है। तो बहुत सारे बच्चों का यही कन्फ्यूज़न रहता है और बहुत सारे बच्चों ने हमसे पूछा था पूछा था कि सर ये इंडियन ARMY में वैलिड है, डिफेंस लाइन की जॉब में जो है BBOSE का सर्टिफिकेट वैलिड है, वैलिड है कि नहीं वैलिड है। तो मैं आप लोगों को दोस्तों बता दूं, आप लोग जो है बिल्कुल ही निफिक्र रहिए। बिहार ओपन बोर्ड का जो सर्टिफिकेट का वैल्यू है वो हर सेक्टर में जो है वैल्यू है, ठीक है, वैलिड है, कहीं भी आप लोगों को कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। ठीक है दोस्तों, NAVY में ही नहीं, आप इंडिया की जितनी भी गवर्नमेंट की जॉब है, पब्लिक जॉब है, गवर्नमेंट है या प्राइवेट जॉब है, आप किसी भी जॉब में जो है बिहार ओपन बोर्ड का सर्टिफिकेट का आप यूज कर सकते हैं। आपको कहीं भी कोई दिक्कत नहीं हुई, ना ही कोई आप लोगों को रोक सकता है, ठीक है। तो आप लोगों को आशा करता हूँ दोस्तों आज की वीडियो पसंद आई होगी। आप लोगों को जितने भी कन्फ्यूजन थे, डाउट थे बिहार ओपन बोर्ड के सर्टिफिकेट के रिलेटेड, ये सारी जानकारी आप लोगों को मिल गई होगी, ठीक है दोस्तों। तो आशा करता हूँ आप लोगों को जानकारी पूरी मिली होगी और वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। ज़्यादातर जानकारी को शेयर कीजिए जिससे कि ज़्यादातर बच्चे जान सकें, ठीक है। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।